Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान यानी Research in Physical Education से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर है, ये पार्ट थ्री है। एंड दोस्तों, डेली बेसिस से मैं आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ, किसी भी Physical Education कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं। जैसा कि आपका BPSC tre 3 का फाइनल आंसर किया गया है, जस्ट तुरंत ही आपके रिजल्ट भी आने वाले हैं और सभी चीज़ें क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपका जो tre 4 का नोटिफिकेशन है वो भी जल्द ही आएगा। 2025 में आपका चुनाव है विधानसभा का बिहार, तो जल्द ही नोटिफिकेशन आएगा। एंड अदर स्टेट की जो भी कंपटीशन एग्जाम है उन सभी के लिए भी डेली बेसिस से मेरे साथ बने रहिए, UPTGT, UPLTGREAD सभी के लिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन थोड़ा कठिन लेवल के हैं, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, आधे पर छोड़ के भागिएगा नहीं दोस्तों, आधा अधूरा छोड़कर भागने वालों को सफलता नहीं मिलती है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, सभी शोधों का अंतिम उत्पाद क्या है? तो दोस्तों, कोई भी चीज़ आप करते हैं या शोध करते हैं, Research करते हैं, what is the end product of all research. तो कोई भी Research करते हैं तो Research करने के बाद आपको कुछ न कुछ तो जानकारी मिलता ही है, यानी कि आपके पहले से जो जानकारी था उसमें बढ़ोतरी हुई कि नहीं हुई, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा जानकारी में बढ़ोतरी, इंक्रीज इन नॉलेज। ठीक है, तो सभी शोधों का अंतिम उत्पाद क्या है? जानकारी में बढ़ोतरी। अनुसंधान यानी Research ईमानदारी से की गई एक प्रक्रिया है, इसमें गहनता से अध्ययन किया जाता है और विवेक एवं समझदारी से काम लिया जाता है, क्योंकि एक यह एक लंबी प्रक्रिया है, अतः इसमें धैर्य की परम आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर टू है, अधिकांश शोधकर्ताओं ने प्रयोगात्मक शोध विधि को सबसे विश्वसनीय, उद्देश्यपूर्ण, सटीक एवं सही विधि माना है, क्योंकि यह इसकी रूपरेखा की मांग है। तो क्यों सही विधि माना है, किसकी रूपरेखा की मांग है? क्योंकि जब यह प्रयोगात्मक शोधकर्ता होता है, प्रयोग विधि होता है, शोध विधि, वो क्या करता है कि जांच के तहत, जांच के तहत घटना का नियंत्रित अवलोकन करता है। ठीक है, यानी there is controlled observation of the phenomenon under investigation, यानी कि अधिकांश शोधकर्ताओं ने प्रयोगात्मक शोध विधि को सबसे विश्वसनीय, किसको? प्रयोगात्मक शोध विधि को, एक्सपेरिमेंटल Research मेथड को सबसे विश्वसनीय माना है, उद्देश्यपूर्ण माना है, सटीक और सही विधि माना है, क्योंकि यह जांच के तहत घटना का नियंत्रित अवलोकन करता है। प्रायोगिक अनुसंधान प्रयोगशाला या क्षेत्र सेटिंग्स में आयोजित किया जा सकता है। प्रयोगशाला में किए गए प्रयोगशाला प्रयोगों जो कृत्रिम होते हैं सेटिंग्स आंतरिक वैधता में उच्च होते हैं, लेकिन यह कम बाहरी वैधता की लागत पर आता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों कि चुनौतीपूर्ण शोध प्रश्न केवल उन लोगों द्वारा चुने जाते हैं जो challenging research questions are chooses only by people who. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं चुनौतीपूर्ण शोध रिसर्च या कोई भी चीज़ चुनौतीपूर्ण कार्य कौन एक्सेप्ट करता है, चुनता है, तो वो बौद्धिक क्षमता वाले व्यक्ति ही, ही चुन सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका बौद्धिक क्षमता वाले हों, बौद्धिक क्षमता वाले हों, वाली हो, यहाँ पे टाइप हो गया तो बौद्धिक क्षमता वाले हो, हैव द इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी हो उनके अंदर, यानी कि जो चुनौतीपूर्ण जो चैलेंजिंग रिसर्च हैं तो चुनौतीपूर्ण शोध प्रश्न केवल उन लोगों द्वारा चुने जा सकते हैं जो बौद्धिक क्षमता वाले हों। शिक्षक रूप में विषय से संबंधित और चुनौतीपूर्ण प्रश्नों को पूछने में सक्षम होना सीखने का एक महत्वपूर्ण कौशल है, क्योंकि यह विद्यार्थियों के चिंतन को प्रेरित करता है और उनके उत्तर आपको उपयोगी जानकारी की एक श्रृंखला और उनकी ज्ञान तथा वर्तमान विचारों की समझ प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि शारीरिक शिक्षा और खेलों में निम्न में से किस क्षेत्र में हाल के दशक में शानदार वृद्धि हुई है? Which of the following areas in physical education and sports has shown tremendous growth in the recent decade? तो वर्तमान में जो है हाल के दशक में किस शारीरिक शिक्षा और खेलों में किस क्षेत्र में शानदार वृद्धि हुई है? तो वो है आपका शोध और विकास, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में शानदार वृद्धि हुई है। अनुसंधान और विकास योजनाबद्ध ढंग से किए गए सृजनात्मक कार्य को कहते हैं। ठीक है, तो अनुसंधान और विकास किसे कहते हैं? योजनाबद्ध ढंग से किए गए सृजनात्मक कार्य को कहते हैं। इसका ध्येय यानी उद्देश्य मानव की ज्ञान संपदा की वृद्धि करना होता है। इसमें मानव के बारे में, उसकी संस्कृति के बारे में एवं समाज के बारे में ज्ञान की वृद्धि भी शामिल होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि शोध के दृष्टिकोण से निम्न विषयों में से किस विषय के लिए बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है? तो वो है शारीरिक शिक्षा और खेल के लिए बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है। एक बहुविषयक पाठ्यक्रम वह होता है जिसमें एक ही विषय का एक से अधिक विषयों के दृष्टिकोण से अध्ययन किया जाता है। जैसे आपके आप जानते हैं कि शिक्षा का महत्व होता है मनुष्य का मानसिक विकास करना, लेकिन Physical Education शारीरिक शिक्षा और खेल का उद्देश्य होता है उसके मेंटल और फिजिकल दोनों, शारीरिक और मानसिक सभी प्रकार के सर्वांगीण विकास करना होता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक वर्णनात्मक अध्ययन जैसे जनसंख्या सर्वेक्षण वर्णन और व्याख्या करता है। तो दोस्तों किसी चीज़ का वर्णन करते हैं तो आप सोचते हैं कि यह क्या है, वो हमेशा यह क्या है का अध्ययन करता है। किसका? यह क्या है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट, ए राइट है, यह क्या है का अध्ययन करता है। वर्णनात्मक सर्वेक्षण अनुसंधान अलग-अलग विषयों के बारे में डेटा इकट्ठा करने के लिए सर्वेक्षण का उपयोग करता है। क्वेश्चन नंबर सात है कि निम्नलिखित स्रोतों में से कौन सा शोधकर्ता के अनुसंधान के और साधारण बौद्धिक कौशल को दर्शाता है? तो दोस्तों यह दर्शाता है व्यक्तिगत अवलोकन और जिज्ञासा। शोधकर्ता के अनुसंधान के साधारण बौद्धिक क्षमता को क्या दर्शाता है? तो उसकी व्यक्तिगत अवलोकन क्षमता, ऑब्जर्वेशन पावर एंड जिज्ञासा, यानी कि पर्सनल ऑब्जर्वेशन एंड क्यूरियोसिटी कैसी है उससे पता चलता है। यानी एक जीनियस एक व्यक्ति है जो असाधारण बौद्धिक क्षमता, रचनात्मक उत्पादकता, शैलियों का सार्वभौमिकता में सार्वभौमिकता प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि परीक्षण के लिए शून्य परिकल्पना से कोई बेहतर उपकरण नहीं है। जानने के लिए तो शून्य परिकल्पना से कोई बेहतर उपकरण नहीं है परीक्षण के लिए, तो वो है माध्ययों में प्रभावी अंतर। माध्ययों में प्रभावी अंतर, ठीक है। शून्य परिकल्पना की अवधारणा सांख्यिकी अनुमान के दो दृष्टिकोणों में अलग-अलग उपयोग की जाती है। सांख्यिकी अनुमान एक शून्य परिकल्पना के बिना किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्न में से कौन सी एक तकनीकी पर्यवेक्षक की नहीं है? तो दोस्तों जो पर्यवेक्षक होता है, which of the following is not a technique of supervision, जो देख रेख करता है, संचालन करता है, उसे पर्यवेक्षक कहते हैं। तो यहाँ पे शिक्षक प्रदर्शन यानी कि टीचर डेमोन्स्ट्रेशन, अंतर्भ्रमण, इंटरविजिट, सम्मेलन यानी कि कॉन्फ्रेंसेस, ये सभी चीज़ें सुपरविजन के अंतर्गत आते हैं, पर्यवेक्षक के अंतर्गत आते हैं, बट शोध नहीं आता, ये रिसर्चर के अंतर्गत आते हैं। शोध यानी रिसर्च नहीं आता, यानी शोध यानी रिसर्च तकनीक पर्यवेक्षक की नहीं है। पर्यवेक्षक को दो तरफ से गतिशील और सामाजिक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है, जो लगातार सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए कार्यकर्ता का समर्थन और सहायता करने के माध्यम से प्रदर्शन के लिए आवश्यक गुणवत्ता बनाए रखने के लिए संगठनात्मक लक्ष्यों की पूर्ति के लिए विशिष्ट उद्देश्य के लिए किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर दस है, शोध परिशिष्ट से सम्मिलित किया जाता है। Data and information collection material, तो शोध परिशिष्ट से सम्मिलित किया जाता है। तो दोस्तों data and information collected material जो होता है वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, Research अपेंडिक्स इंक्लूड्स, शोध परिशिष्ट में सम्मिलित किया जाता है। तो इसमें data and information collection material यानी आंकड़े एवं सूचना संग्रह सामग्री सम्मिलित किया जाता है। दोस्तों बाय मिस्टेक इधर उधर हो जाता है तो आप ऐसा कुछ मत सोचिएगा, मैं जैसे ही मिस्टेक होता है जस्ट मैं उसको क्लियर कर देती हूँ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शून्य परिकल्पना प्रदर्शित की जाती है। The null hypothesis is represented by, तो शून्य परिकल्पना जो है एच ओ से प्रदर्शित किया जाता है। और अशक्त परिकल्पना एंड वैकल्पिक परिकल्पना सांख्यिकी परीक्षणों में उपयोग किए जाने वाले अनुमानों के प्रकार हैं, जो आंकड़ों के आधार पर निष्कर्ष तक पहुंचने या निर्णय लेने के लिए औपचारिक तरीके हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, स्टेटमेंट बेस पे है। अभिकथन ए है कि अनुप्रयुक्त शोध में समस्याएं मुद्दों की दिशा में होनी चाहिए। अवश्य हमेशा मुद्दे की बात ही होनी चाहिए, राइट है, जो अंततः प्रैक्टिस करने वालों के लिए उपयोगी सिद्ध होता है। सभी के लिए जब आप समस्या है उस मुद्दे पर बात करेंगे तो प्रैक्टिस करने वाले के लिए उपयोगी सिद्ध होगा, तो ये तो आपका राइट है। इसके तर्क में आर है कि वैज्ञानिकों को जो वे अवलोकन करते हैं के प्रभाव को ही नहीं देखना चाहिए, अपितु तो उनके मूल कारणों का पता लगाने का प्रयत्न भी करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे सही तो दोनों है, बट जो ए है आर है ए की सही व्याख्या नहीं कर पा रहा है, दोनों सही है बट are जो है ए की सही व्याख्या नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है कि ए और आर दोनों सही है और ए का आर सही स्पष्टीकरण नहीं है। हमेशा इस प्रकार के क्वेश्चंस का आंसर देखिएगा कि क्या दोनों चीज़ सही है, तो दोनों चीज़ सही है तो दोनों सही होंगे, बट ए क्या कह रहा है, क्या उसी के बारे में आर जो है तर्क दे रहा है, तब तो यहाँ पे हो जाएगा ए आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। अगर दोनों सही है और स्पष्टीकरण सही नहीं है तो आप लिखेंगे कि ए आर दोनों सही है और ए आर का सही स्पष्टीकरण नहीं है। और एक सही है एक गलत रहेगा तो आप करेंगे ए सही है परंतु आर गलत है, या आर गलत है लेकिन ए सही है। इस प्रकार से आंसर इसका दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, केस स्टडी शोध डिजाइन के विशेष से महत्वपूर्ण घटक है। दोस्तों केस स्टडी जो है शोध डिजाइन के लिए विशेष महत्वपूर्ण घटक इसमें हैं। तेरह का यहाँ पे सी हो जाएगा तीन चार एक, यानी कि विश्लेषण की एक इकाई है केस स्टडी डिजाइन, शोध डिजाइन एंड निष्कर्ष की व्याख्या के लिए एक मानदंड है एंड अध्ययन के प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न किस केस स्टडी डिजाइन में शोधकर्ता किसी विशेष केस की तुलना में कुछ अधिक सामान्य को समझने में अपनी प्रारंभिक रुचि को केंद्रित करता है। तो दोस्तों इसमें हो जाएगा टू एंड थ्री, यानी कि सहायक केस स्टडी और सामूहिक केस स्टडी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गुणात्मक शोध अध्ययनों में समानतः प्राकल्पना hypothesis is qualitative research studies are usually. तो गुणात्मक शोध अध्ययनों में समानता प्राकल्पना क्या होता है? तो इसमें अक्सर जो है गुणात्मक शोध अध्ययनों में समानता प्राकल्पना जो है वह बहुधा सृजित किए जाते हैं क्योंकि आंकड़ों का संग्रहण, व्याख्या और विश्लेषण किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, गुणात्मक शोध में प्रयुक्त एक प्रकार का प्रतिचयन जिसमें उन मामलों का चयन शामिल होता है जो शोधकर्ता की आशाओं और सामान्यीकरण की पुष्टि नहीं करते हैं को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसको कहा जाता है नकारात्मक मामला प्रतिचयन। ठीक है, क्योंकि वो सामान्य पुष्टि नहीं करता है तो सामान्य नकारात्मक मामला प्रतिचयन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किसी व्यक्ति यानी कि शोधकर्ता यानी रिसर्चर के लिए सबसे अच्छी शोध समस्या क्या हो सकती है? तो दोस्तों किसी व्यक्ति के लिए सबसे अच्छी शोध समस्या है यानी कि समस्या एक ऐसा प्रश्नात्मक, कलिंगर महोदय के अनुसार समस्या एक ऐसा प्रश्नात्मक वाक्य कथन होता है जो कहता है कि दो या दो से अधिक चरों के बीच क्या संबंध है। शोध समस्या के चुनाव के लिए मानदंड है, जैसे कि उसमें नवीनता होना चाहिए, शोध का स्तर क्या है, समस्या का महत्व क्या है, रुचिकर है कि नहीं, शोध करने की योग्यता क्या है, औचित्यता क्या है, सूचनाओं की उपलब्धता है कि नहीं, अनुभव और सृजनात्मकता, ये सभी चीज़ें महत्व रखता है।
तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कोई भी यहाँ पे वह एक जो उसकी शोध निदेशक द्वारा सुझाया गया हो। नो दोस्तों, किसी व्यक्ति या रिसर्चर के लिए सबसे अच्छी शोध समस्या दूसरे के द्वारा सुझाया गया नहीं हो सकता। ठीक है, तो यहाँ पे ए भी गलत है। एंड वह जो दूसरे द्वारा प्रयास किया गया हो दूसरे के संदर्भ में, ये भी गलत है। उसकी स्वयं की समस्या भी गलत है। उपरोक्त में से कोई नहीं यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इनमें से कौन शोध का विषय नहीं हो सकता? Which of the following can not be the subject of research. तो दोस्तों यहाँ पे वस्तुएं हैं, घटनाएं हैं, मानव है, बट आइडियाज जो है ये शोध का विषय नहीं हो सकता। कॉन्सेप्ट यानी विचार। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अनुसंधान प्रस्ताव को यह भी कहते हैं। Research proposal is also called. तो अनुसंधान प्रस्ताव को संक्षेप में, अनुसंधान प्रस्ताव को यह भी कहते हैं, तो हम उसको संक्षेप भी कहते हैं। संक्षेप यानी कि साइनॉप्सिस, संक्षेप, ब्रीफ भी कहते हैं। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में उन्नीस MCQ questions research in physical education में। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, दो तीन क्वेश्चन अवश्य होता है, तो इसको इग्नोर मत करिएगा। जो भी मैं करा रही हूँ सभी चीज़ों को देखते जाइए। और जैसा कि आपका टी आर ई फोर का भी एग्जाम आएगा तो इसी तरह हलवा की जैसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा, डीपली पूछेगा, इसलिए आप डरिए नहीं और आधे पे छोड़कर मत भागिए। तो दोस्तों जो भी क्वेश्चंस में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।